नमस्कार दोस्तों, आज मैं सुबह का वीडियो शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ। तो मैं बना रही हूँ पूरी, नमक वाली पूड़ियाँ बना रही हूँ मैं, जिसे बेसन डाल के बनाते हैं ना, पूरी कहते हैं हमारे यहाँ पूरियाँ। और अभी तो मैंने खीर नहीं बनाई है, लेकिन खीर भी बनाऊँगी मैं। और मुझे ये पसंद है नमक की बेसन वाली पूरियाँ, और खीर के साथ मुझे बहुत अच्छी लगती हैं। मेरे घर में सभी खाते हैं मतलब, तो मैं बना लूँगी। तो आज सब्ज़ी नहीं बनेगी। तो आप देख सकते हैं कि मैं पूरियाँ भी सेक रही हूँ और एक साइड मेरी चाय गर्म हो रही है और साइड में बच्चों के लिए बना ली थी मैंने, कोई सब्ज़ी बनाई थी तो सब्ज़ी भी बनी हुई है। तो बच्चे जा चुके हैं स्कूल, इसके बाद मैं बना रही थी, तो ये नाश्ते के लिए बना रही थी मैं। और नाश्ता होने के बाद कर लूँगी मैं और सब मतलब सभी लोग कर लेंगे। फिर इसके बाद मैं दोपहर में खीर बना दूँगी। और पूरियाँ मैंने अभी सेक के रख दी हैं, तो बस यही चलने वाली हैं, क्योंकि ज़्यादा सेक दी थी मैंने। तो दोपहर में मुझे पूरियाँ नहीं बनानी है, मुझे खीर बस बनानी है। तो इस तरीके से मैंने आज काम कर लिया है। तो आज जल्दी भी निपट गया था, क्योंकि मुझे एक्स्ट्रा काम करना होता है जब मैं ऐसे ही करती हूँ। एक्स्ट्रा काम से मतलब है मुझे गेहूँ बीनना था, क्योंकि मेरा आटा जो है ख़त्म होने वाला था, तो गेहूँ को भेजना था मुझे चक्की पर, इसलिए मैंने ये सुबह ही निपटा लिया था ये सब। और ये बहुत ही गेहूँ बीनना जो होता है ना, ये थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लेता है, ऐसे काम में टाइम लगता है। तो आज फिर इसके बाद मैं क्या करूँगी, मतलब सारा काम भी करना होता है जो डेली का काम होता है, बेशक झाड़ू पोछा बर्तन ये सब, तो ये करना है। फिर एक्स्ट्रा में जैसे गेहूँ बनाना है तो वो करूँगी मैं। फिर इसके बाद जब तक फिर संयोग आ जाता है, फिर इसके बाद फिर वही काम शुरू हो जाता है। बच्चों को खाना दो, उनके यूनिफॉर्म वगैरह रखो और दूसरे कपड़े दो, मतलब ये सब फिर शुरू हो जाता है। एक डेढ़ बजे के बाद से फिर से शुरू हो जाता है। तो अब मैं चाय छान दूँगी और नाश्ता जो है मैं लगा दूँगी। तो ये देखिए मैं चाय दे रही हूँ। तो इस तरीके से मैंने मतलब सुबह ही निपटा दिया था आज सब कुछ। तो मुझे दोपहर में अपना गेहूँ बीनने का अच्छे से समय मिल गया था। और ये देखिए टाइम टेकिंग काम होते हैं ये ये गेहूँ बीनना हुआ, धुलना हुआ, ये सब चीज़ें इतनी जल्दबाजी में नहीं होती हैं कि थोड़ा सा टाइम हुआ और हमने कर लिया। तो ये इसमें टाइम लगने वाला था। और मुझे ऐसा लग रहा था कि संयोग के आने से पहले मैं मैं मतलब अपना गेहूँ बना लूँ, नहीं तो वो साथ में वो भी साफ़ करने लगता है आके और फिर और ज़्यादा फैलता है मेरा काम। तो इसलिए मैंने सोचा था कि मैं तो ग्यारह बजे तक मेरा सब ये काम से फ्री हो गई थी मैं, सारे किचन वाले काम हैं जो घर के काम हैं, इन सब कामों से फ्री हो गई थी। उसके बाद मैंने अपना गेहूँ निकाल लिया था तो बस वो बना लिया था। तो इस सहयोग के आने के पहले पहले मतलब हो गया था मेरा काम, क्योंकि ये फिर बहुत परेशान करता है। मतलब उसे हर चीज़ करनी होती है। वो फिर गेहूँ बीनने के लिए बैठ जाता है, उसको छाजना भी होता है, वो उससे साफ़ करते हैं तो वो उससे भी करता है। तो ये देखिए, ये मैंने पोहा भी बनाया था और पोहा बताना मैं भूल गई थी, पोहा बनाया था मैंने तो मैं पोहा ले लूँगी चाय के साथ। तो मैं भी पूरियाँ नहीं खाऊँगी, मैं सिर्फ पोहा ही लूँगी। उनके लिए पूरी और चाय और दे दूँगी क्योंकि वो पोहा नहीं खाएंगे। तो ऐसा इस तरीके से कर लेंगे हम नाश्ता। और बस फिर इसके बाद अपना दूसरा काम शुरू हो जाएगा। और फिर मैंने इसके बाद यहाँ से ये देखिए <laughs> क्योंकि सुबह से मैंने आपको शक्ल नहीं दिखाई थी तो मैंने सोचा चलिए मैं आपको ऐसी शक्ल दिखा देती हूँ अपनी। और ये देखिए मैं यहाँ पे आ गई हूँ तो गेहूँ बीनने के लिए। तो मैं बाहर वाले एरिया में कर रही हूँ क्योंकि घर के अंदर थोड़ा सा अंधेरा रहता है और तो वहाँ पे देखने में दिक्कत होती है थोड़ा सा। और फिर झाड़ू पोछा वगैरह सब हो चुका था तो फिर वहाँ पे फैलाती मैं, यहाँ पे मैंने नहीं किया था इसीलिए, ताकि मैं यहाँ पे अभी ये गेहूँ बना सकूँ। और मैं सीढ़ी है मेरी ये लोहे की, तो इस पे कपड़े डाले हुए हैं सूखने को क्योंकि पानी बरसने लगा था और दो दिन से थोड़ा सा मौसम ऐसे ही चल रहा है, तो थोड़ी सी हल्की फुल्की ऐसी बूंदाबांदी हो रही थी, तो मैंने इस पे डाल के और यहाँ इस साइड रख दिया, तो यहाँ पानी नहीं आता है। और खुले में रखती तो वहाँ पे बांध रखी है मैंने रस्सियाँ, तो वहाँ से निकाल के मैंने सीढ़ी पे डाल दिया, तो यहाँ पे पंखा चला दिया था, तो ये कपड़े मेरे यहीं पे सूख जाएंगे। और मशीन के ड्रायर में सूखे हुए होते हैं तो पंखे से ही सूख जाते हैं, कुछ ज़्यादा वो नहीं लगता है। और ये देखिए ये मैंने निकाल ली है, सारा सामान इकट्ठा कर रही हूँ मैं। और अभी यहाँ मुझे बैठना पड़ेगा एक डेढ़ घंटा और दो घंटे भी लग सकते हैं। तो अंदर मस्त मैंने गाने बजा दिए थे और यहाँ पे बैठ के मैं अपने गाने सुनती जाती हूँ और काम करती जाती हूँ। और मेरा यही रोज़ का रूटीन है कि मैं मतलब सब स्कूल से बच्चे स्कूल चले गए और सबके जाने के बाद जब मैं अपना काम शुरू करती हूँ तो दूध, जब तक दूध नहीं आ जाता है बस तब तक मैं रुकती हूँ, क्योंकि अगर मैं गाने बजा देती हूँ तो फिर दूध वाले चिल्लाता रहता है। तो बस दूध आया और बस इसके बाद मैं अपना ऑन कर देती हूँ म्यूज़िक सिस्टम और अपने गाने सुनती रहती हूँ। और आप लोगों को इसलिए नहीं सुना सकती हूँ क्योंकि कॉपीराइट का प्रॉब्लम आ जाएगा, नहीं तो जब तक संयोग नहीं आ जाता है स्कूल से तब तक मेरा गाने चलते रहते हैं। क्योंकि अगर हम अपने दिमाग को कहीं और बिजी नहीं रखते ना तो हम पता नहीं कितना सोचते हैं, क्या क्या सोचते हैं। जब हम अकेले होते हैं, कभी सोचिएगा जब हम बिल्कुल अकेले होते हैं तो कितना सोचते हैं।
पता नहीं कहाँ की बातें सोचते रहते हैं। तो मुझे ये थोड़ा सी कभी कभी ऐसी घबराहट सी होने लगती है कि मतलब बिल्कुल से अकेले और पता नहीं क्या क्या सोचते रहते हैं। तो बढ़िया मस्त गाना सुनो, थोड़ा सा रिलैक्स भी फील होता है, माइंड भी फ्रेश होता है और कभी कभी सुन लेना चाहिए जो भी आपको पसंद हो, जैसे जिसको जो पसंद हो, जिस टाइप की पसंद हो उस टाइप के गाने सुन लेना चाहिए। और संगीत में बहुत ताकत होती है, कभी अपने आप को आ, मतलब अपने पसंद के गाने सुनिए, बिल्कुल फ्रेश हो जाता है मूड। तो मेरा तो ये रोज़ का ही है, मैं तो रोज़ एक एक डेढ़ घंटा तो सुनती ही सुनती हूँ। और ये देखिए, इसके बाद मैंने फिर दोपहर में कोई वीडियो नहीं बनाया था, संयोग आ गया था। उसके बाद आ, फिर उसका काम किया और फिर टीचर आ जाते हैं उनके ट्यूशन व्यूशन होता है बच्चों का। तो ये मैं दिखा रही थी कि ये खीर बनाई थी मैंने, और खीर में मैंने ड्राई फ्रूट इसलिए नहीं डाला था कि मेरे बच्चे जो हैं बिल्कुल नहीं खाते हैं। और ये पूरियाँ रखी हुई हैं सुबह की, तो मैं दिखा रही हूँ आपको, ये देखिए। और इसके बाद इन्होंने ऑर्डर कर दिया था, तो ये कुछ आ, ये आ गया था डोस वो डोसा वगैरह, इन लोगों ने फास्ट फूड मंगवाया था कुछ। तो ये आ, ये नहीं सोचा ना मुझसे पूछा और मुझे भी याद नहीं रहा बताने की कि मैंने खीर बनाई थी, तो कुकर में खीर भी रखी हुई है। और फिर इन लोगों ने पिज़्ज़ा वगैरह मंगवा लिया था, तो फिर मैंने वही लगा दिया इन लोगों का। तो शाम को ही ये शायद सात बजे का सात साढ़े सात का टाइम होगा अभी, तो मैं लगा दूँगी यहाँ पे टेबल पे, तो सब लोग खा लेंगे, क्योंकि खीर तो अब कोई खाएगा नहीं, वो मुझे फ्रिज में रखनी पड़ेगी। और ये देखिए, ये पिज़्ज़ा मंगवाया था बच्चों ने, और डोसा भी मंगवाया था, चाउमीन मंगवाई थी, ये तीन चीज़ें मंगवाई थी इन्होंने। और पूरी और खीर और जलेबी, जलेबी भी रखी हुई थी, काफ़ी जलेबी रखी हुई थी। तो आज का हमारा डिनर ऐसे ही रहा है, तो बस यही हम लोग डिनर कर लेंगे। और मैं हमेशा शाम को ही खाना खा लेती हूँ, मैं कभी रात में खाना नहीं खाती हूँ। आज थोड़ा सा लेट हो गई थी, साढ़े सात का टाइम हो गया है। और वैसे मैं ये सब चीज़ें खाती नहीं हूँ, लेकिन आज मैंने संडे को, संडे को क्या होता है, संडे का मैं रख लेती हूँ ऐसा कि संडे को तो कुछ भी खा लेंगे, फिर इसके बाद अपना एक हफ्ता तक मतलब संभल के और कायदे से खाना खाती हूँ। जैसे हेल्दी फूड खाती हूँ ज़्यादा, ये फास्ट फूड मुझे पसंद नहीं है। मैं पसंद तो खैर है लेकिन खाती ही नहीं हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने ये सबको लगा दी हैं प्लेट में और दे दूँगी मैं। तो सभी सभी लोग, तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं कमेंट में, और जो नए आते हैं वो सब्सक्राइब कर लें चैनल को। तो बाय बाय फ्रेंड।